जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astroaaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं वृश्चिक राशि के मंथली राशिफल की, यानी वृश्चिक राशि का कैसा रहेगा मार्च का महीना, कैसी होगी धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की स्थिति, उनके दाम्पत्य जीवन की स्थिति, इसके बारे में चर्चा करेंगे। मार्च का महीना बहुत खास है। एक तो सूर्य का राशि परिवर्तन 14 तारीख को होगा, यानी 14 मार्च को होगा, और बुध और शुक्र का राशि परिवर्तन 7 मार्च को हो रहा है, मंगल का राशि परिवर्तन 15 मार्च को, और शनिदेव जो अस्त चल रहे थे वो भी उदय हो जाएंगे 21 मार्च को। तो कुल मिला के देखा जाए तो कहीं ना कहीं वृश्चिक राशि के लिए जो मार्च का महीना है वो बड़ा खास रहेगा। सबसे पहले वृश्चिक राशि के स्वास्थ्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो कुल मिला के आपकी राशि के स्वामी यानी मंगल, मंगल तृतीय भाव में चंद्रमा शुक्र के साथ में बैठे हैं, यानी शुक्र भी सौंदर्य का कारण होता है, चंद्रमा भी सौंदर्य का कारण होता है। तो कहीं ना कहीं मंगल, चंद्रमा, शुक्र के मिलन से आपके लुक में मार्च में ड्रास्टिक चेंज आने वाला है, यानी कि आपके लुक में बड़ा परिवर्तन आएगा। यानी कि आप अगर दाढ़ी रखते हैं तो दाढ़ी कटाने वाले हैं, बाल काले कराने वाले हैं, कलर कराने वाले हैं, यानी आपके लुक में मंगल, चंद्रमा और शुक्र के कारण बड़ा बदलाव आने के योग नजर आ रहा है। यानी आपकी हेल्थ भी काफ़ी अच्छी रहेगी मार्च के महीने में, और आप बड़े आत्मविश्वासी और पॉजिटिव नजर आएंगे मार्च के महीने में, और काफ़ी लोगों से मिलने वाले हैं, अपने रिलेशन को आप सुधारने वाले भी हैं। यानी मार्च का महीना आप बड़े खुश मिजाज भी रहेंगे, लोगों से मजाक भी करेंगे, यानी कभी आपका जॉली नेचर भी रहेगा। तो मार्च का महीना हेल्थ के लिए तो अच्छा है। धन के लिए देखा जाए वृश्चिक राशि के, तो धन के स्वामी बृहस्पति है, बृहस्पति मेष राशि में बैठे हैं, तो दो बड़े लाभ मार्च के अंदर और एक हानि वृश्चिक राशि को मिल सकती है। अब दो बड़े लाभ क्या है, पहले बात कर लेते हैं। पहला, जहां भी आप व्यापार कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, उसमें धन वृद्धि के योग आपके बनते हैं, यानी मार्च के महीने में धन वृद्धि के जबरदस्त योग है। दूसरा, एक्स्ट्रा इनकम या डबल इनकम के आपके योग बनते हैं। कोई व्यक्ति आएगा, आपको डबल इनकम कराएगा, उसके योग नजर आ रहे हैं। यानी मार्च का महीना धन के लिए बहुत लाभकारी है, लेकिन हानि भी हो रही है। हानि क्या होगी, कोई वस्तु गुम या चोरी वृश्चिक राशि वालों की होगी, या फिर आपको शेयर में जबरदस्त घाटा हो सकता है आ, मार्च के महीने में। तो शेयर से थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है।
ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੁਖਮੀਤ ਕੌਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ।
और मेरे घर वाले मान गए हैं और इनके घर वाले नहीं माने हैं। बस एक बार चैनल देखा था, टीवी पे चैनल देखा था, पंडित जी का प्रोग्राम आ रहा था, पंडित प्रकाश जोशी जी का। उनकी शरण में गए, उनसे सारी अपनी परेशानियां बताईं और उन्होंने हमें जो जो बताया हमने वो वो किया। आज उनकी कृपा से इनके साथ मेरी शादी हो गई है और खुशी जीवन व्यतीत कर रहे हैं। जय हो पंडित प्रकाश जोशी जी की।
बात करते हैं वृश्चिक राशि के परिवार भाव की। तो परिवार भाव में सूर्य, बुध और शनि तीनों ग्रह विराजमान है। मार्च में परिवार से संबंधित तीन टेंशन का सामना आपको करना पड़ सकता है। ग्रह गोचर ये अंदाजा दे रहे हैं। पहला, माता पिता की हेल्थ के इशू रहेंगे। दूसरा, घर के अंदर अचानक कोई वस्तु खराब हो जाएगी या कोई बड़ा नुकसान आपका हो सकता है। तीसरा, किसी फैमिली सदस्य या भाई बहन का करियर में कोई नुकसान हो सकता है, कोई परीक्षा में विफलता हो सकती है। तो कुल मिला के तीन बड़ी बुरी खबरें आपको मार्च में मिल सकती है परिवार से संबंधित। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि के संतान के बारे में। तो अगर आपकी वृश्चिक राशि है, आपकी छोटी संतान है, बड़ी संतान है, तो कहीं ना कहीं मार्च के महीने में एक संतान से से जुड़ी हुई खुशखबरी मिलेगी और एक हानि भी होगी। अब वो क्या होगी इसके बारे में बात कर लेते हैं। पहले छोटी संतान के बारे में बात कर लेते हैं। तो आपकी जो छोटी संतान है, विद्या में उनका इंप्रूवमेंट, किसी एक्टिविटी में मार्च में पार्ट लेंगी, उसमें मेडल अवार्ड आपकी सं, छोटी संतान जीतने वाली है। लेकिन एक नेगेटिव भी है छोटी संतान का कि घुटनों में या पैर में हल्की चोट भी आपकी छोटी संतान की मार्च में लग सकती है। बात करें बड़ी संतान की, तो पंचम में जो राहु विराजमान है, तो कहीं ना कहीं कार्य क्षेत्र में आपको अचानक पद का लाभ होगा, किसी अच्छे काम का आपको लाभ होगा। तो करियर में तो ये स्थिति अच्छी है, विद्या में आपको लाभ होगा, परीक्षा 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 में आपका आपकी संत, बड़ी संतान को लाभ होगा। तो कहीं ना कहीं आ, पंचम का राहु आपकी संतान के करियर के लिए अच्छा है। लेकिन आ, आपकी संतान की कोई वस्तु चोरी हो सकती है, कोई वस्तु मार्च के अंदर गुम हो सकती है, यह बुरा प्रभाव भी संतान पे पड़ने वाला है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वाले विद्यार्थियों के बारे में। तो उनका भी मार्च का महीना एक अच्छी फल वाला और एक बुरा फल वाला रहेगा। पहले स्टूडेंट को अच्छा फल बता देता हूँ। तो अच्छा फल आपको मार्च के महीने में विद्या और करियर में बड़ी बड़ी आपको पॉजिटिव न्यूज़ सुनाई देगी, या विद्या और करियर में कोई सफलता आपके हाथ आएगी, आपके एग्जाम बहुत अच्छे जाएंगे। तो यहाँ पर करियर के लिए तो ये मार्च का महीना काफ़ी लाभकारी है। और देखा जाए तो बुरा रिजल्ट स्टूडेंट को क्या मिल रहा है, मित्रों से आपको धोखा होगा, प्रेम में आपको धोखा मिल सकता है, यानी कि पर्सनल पॉइंट में या इमोशनल पॉइंट में आपको नुकसान हो सकता है, लेकिन करियर में मार्च का महीना अच्छा है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वाले, उनकी जो नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो भाई मार्च के महीने में चार बड़े परिवर्तन मार्च के महीने में नजर आ रहे हैं, यानी मार्च के अंदर बॉस या आपके मैनेजमेंट में परिवर्तन है। दूसरा देखा जाए आपके काम के टाइमिंग में परिवर्तन आ जाएगा। तीसरा सेल में बड़ा परिवर्तन है, अच्छी सेल आप करने लगेंगे। चौथा आपको कोई बड़ा काम मिल सकता है, बड़ी पोस्ट मिल सकती है। यानी चार ताबड़तोड़ परिवर्तन मार्च में आ रहे हैं और सेल और परफॉर्मेंस भी मार्च के महीने में वृश्चिक राशि की अच्छी है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि के दाम्पत्य जीवन की। तो दाम्पत्य जीवन में सबसे पहले बात करें प्रेमी प्रेमिका के बारे में, तो भाई आपका और आपके पार्टनर के रिलेशन में लक्ष्मी नारायण योग मार्च में बन रहा है, यानी पार्टनर के साथ में आपका लक्ष्मण रिलेशन मार्च में अच्छा है। पार्टनर के साथ में किसी पार्टी में जाने के योग बनते हैं, पार्टनर को करियर में धन लाभ होगा, पार्टनर के माता पिता से कोई उनको गिफ्ट मिल सकता है, यानी पार्टनर के करियर के लिए, रिलेशन के लिए मार्च का महीना लाभकारी है लव कपल के लिए। अब बात कर लेते हैं पति पत्नी की। तो पति पत्नी में भी लक्ष्मी नारायण योग बनेगा मार्च में, यानी पार्टनर के साथ में किसी फैमिली फंक्शन, विवाह समारोह में मार्च में जाने का मौका मिलेगा। साथ ही साथ पार्टनर को आ, को आप या तो उनको मोबाइल दिलाने वाले हैं, कोई डिवाइस दिलाने वाले, कोई वाहन का योग पार्टनर का बन रहा है, यानी मार्च के अंदर पार्टनर को कोई भौतिक वस्तु का गिफ्ट मिल रहा है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ आ, मार्च के महीने में पार्टनर को करियर में भी अच्छी न्यूज़ मिलेगी, अच्छा सेल, अच्छी परफॉर्मेंस में आ, बनेगी। यानी चाहे आप पति पत्नी हो, प्रेमी प्रेमिका हो, भाई दोनों के लिए मार्च का महीना लाभकारी है लक्ष्मी योग के कारण। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वाले, उनकी जो जो जो, जो अपना शोरूम चलाते हैं, दुकान चलाते हैं या फैक्ट्री चलाते हैं, यानी कि अपना व्यापार करते हैं, तो सूर्य बुध शनि की युति बन रही है आपके कर्म क्षेत्र में, यानी कि आधा महीना खराब है व्यापारियों के लिए, आधा महीना सही है। एक तारीख से लेकर चौदह मार्च तक देखा जाए तो काम में टेंशन रहेगी, कर्मचारी की गलती के कारण आपको जबरदस्त नुकसान होगा, खर्चों में आपकी वृद्धि होगी, कभी कोई मशीन खराब हो जाएगी, कभी कोई मशीन खराब हो जाएगी, खर्चों में आपकी वृद्धि रहेगी चौदह तारीख तक। उसके बाद देखा जाए पंद्रह तारीख से सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, सूर्य शनि की युति टूट जाएगी, तो पंद्रह तारीख से इकतीस मार्च तक देखा जाए काम में वृद्धि होगी और जो समस्याएं काम में चल रही है उसका हल भी आपको पंद्रह तारीख के बाद मिलेगा और आपकी सेल्स भी आप बढ़ जाएगी और सेल्स भी आपकी नॉर्मल होगी, खर्चे में भी थोड़ी कमी आएगी। तो कुल मिला के मार्च का महीना व्यापारियों के लिए, दुकानदारों के लिए बहुत अच्छा नहीं नज़र आ रहा, यानी कि आधा मार्च तो ख़राब है और आधे मार्च में थोड़ा बहुत आपको बरकत नज़र आएगी। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।